हेलो गाइस, मैं एस गौतम। गाइस इस वीडियो को देखने से पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो गाइस इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं TDS on salary journal entry in Tally ERP 9 में। तो गाइस जैसे कि आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, मैंने एंट्री पहले एक शीट तैयार की है जिसके द्वारा पहले मैं आपको समझाऊंगा, फिर उसके बाद टैली ERP 9 में इसकी एंट्री करके बताऊंगा कि इसकी एंट्री जो होगी वो किस प्रकार होगी। तो गाइस जैसे कि आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, पहली एंट्री जो है वो है yes salary account debit 5 lakh रुपए to yes salary payable account credit 4,50,000 रुपये to TDS on salary credit 50,000 रुपये। तो guys yes salary account debit, तो यस को हमने सैलरी दी है तो ये हमारे लिए खर्चा है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो इसलिए हमने इसे डेबिट किया है। फिर उसके बाद to yes salary payable account, तो गाइस जो अभी हमने सैलरी की पेमेंट नहीं की है तो इसलिए ये हमारे लिए क्या है, ये अभी हमारे लिए करंट लायबिलिटी है। तो जो हमारी करंट लायबिलिटी होती है उसको हम क्रेडिट करते हैं, तो इसलिए ये क्रेडिट हो रहा है। Yes salary payable account credit 4,50,000 रुपये। और गाइस इसमें 50,000 TDS है, TDS on salary account credit. तो गाइस ये भी हमारा ड्यूटी एंड टैक्सेस है जो कि करंट लायबिलिटी में आता है, तो ये 50,000 रुपये हमारा क्रेडिट हो जाएगा। अब उसके बाद गाइस हम सैलरी पेबल की पेमेंट करने की एंट्री क्या होगी वो इस प्रकार होगी। Yes salary payable account debit 4,50,000 रुपये टू बैंक अकाउंट। तो हमने यस सैलरी पेबल को डेबिट कर दिया और बैंक को क्रेडिट कर दिया। अब उसके बाद TDS on salary account, तो गाइस जब हम TDS की जो TDS है उसे जमा करा देंगे तो तब उसकी पेमेंट की एंट्री करेंगे TDS on salary account debit 50,000 रुपये टू बैंक अकाउंट 50,000 रुपये। तो जो बैंक है उसको हमने क्रेडिट कर दिया। तो गाइस इसको टैली ERP 9 में हम किस प्रकार एंट्री करेंगे, चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर पर और हम जो इसकी एंट्री करेंगे वो करेंगे जनरल वाउचर में। तो उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। तो इसमें जनरल वाउचर हम सिलेक्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद सबसे पहले हमारी जो एंट्री है yes salary account debit, yes salary account debit 5 lakh रुपए to या सैलरी पेबल अकाउंट क्रेडिट 4,50,000 रुपये। तो गाइस जो हम पेमेंट करेंगे वो करेंगे 4,50,000 रुपये की, क्योंकि हमारा इसमें TDS कटा है 50,000 रुपये, वो हम जमा करा देंगे इनकम टैक्स में। तो to TDS on salary account credit, तो इसका लेजर क्रेडिट नहीं है, इसे हम लेजर क्रेडिट कर लेते हैं। TDS on salary, तो ये आएगा हमारा ड्यूटी एंड टैक्सेस में, जो हमारा TDS होता है वो आता है अंडर ड्यूटी एंड टैक्सेस में। तो इसमें आ जाएगी अमाउंट 50,000 रुपये। उसके बाद इसमें हम नरेशन लिख देंगे। तो गाइज़ ये किसके अंडर आएगा, तो ये जो लेजर है इसको ओपन करके मैं दिखा रहा हूँ। यह सैलरी हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है और यह सैलरी पेएबल हमारा करंट लायबिलिटी है, तो ये करंट लायबिलिटी के अंडर आएगा। उसके बाद TDS on salary हमारा ड्यूटी एंड टैक्सेस के अंडर आएगा। तो इस प्रकार लेजर क्रिएट होंगे। तो उसके बाद इसमें नरेशन लिखकर अब इसमें हम नरेशन लिख देंगे और नरेशन लिखने के बाद इस वाउचर को हम सेव कर देंगे। तो गाइज़ ये तो थी सैलरी, हमने जो TDS काटा है। अब जो हमने सैलरी पेबल की थी अब उसकी हम पेमेंट की एंट्री करेंगे। तो उसकी जो पेमेंट की एंट्री करेंगे वो करेंगे 4,50,000 रुपये की। तो किस में होगी, पेमेंट वाउचर में। तो पेमेंट वाउचर हम सिलेक्ट कर लेंगे, यह सैलरी पेबल, तो अकाउंट में OBC bank जो भी बैंक नेम है वो आ जाएगा और इसमें आ जाएगा यह सैलरी पेबल 4,50,000 रुपये से पेमेंट कर देंगे हम सैलरी की। अब उसके बाद इसमें हम नरेशन लिख देंगे। नरेशन लिखने के बाद इस वाउचर को अब सेव कर देंगे। तो गाइस अब हमने क्या किया है, हमने जो TDS है उसको इनकम टैक्स में जमा करा दिया है। अब इनकम टैक्स जो हमने वो जो TDS है वो जमा जो कराया है तो उसकी पेमेंट भी अब हम कर रहे हैं। तो अकाउंट में आ जाएगा OBC bank और TDS on salary 50,000 रुपये इसमें हम डाल देंगे। डालने के बाद इसमें हम नरेशन लिख देंगे और नरेशन लिखने के बाद इस वाउचर को हम सेव कर देंगे।
तो गाइस हम जो TDS on salary की एंट्री इसी प्रकार करेंगे। तो गाइस हमने क्या किया है, हमने सैलरी को डेबिट किया है, पहले सैलरी पेबल की एंट्री की है जिसमें कि हमने सैलरी को डेबिट किया है और सैलरी पेबल की है क्योंकि अभी हमने पेमेंट नहीं की है इसलिए वो क्रेडिट की है। फिर उसके बाद हमने TDS on salary भी क्रेडिट किया है क्योंकि अभी हमने उसकी पेमेंट नहीं की है। और फिर उसके बाद हमने सैलरी की पेमेंट की एंट्री की है, फिर उसके बाद TDS on salary की पेमेंट की एंट्री करके दिखाई है। तो गाइस ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching this video.